Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम 60 अक्सर पूछे जाने वाले प्रश्न सॉल्व करेंगे कि जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है PHARMACIST Exam के लिए। तो जो गवर्नमेंट PHARMACIST Exam की जो स्पेशली एसएससी के थ्रू कंडक्ट होती है या फिर किसी भी गवर्निंग बॉडी के थ्रू कंडक्ट होती है, जिसके अंदर जो जनरल स्टडी का जो पोर्शन होता है उसके अंदर ये क्वेश्चन जो है वो अक्सर पूछे जाते हैं। तो यही क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं आज के वीडियो लेक्चर में। So let's start in this lecture. तो अक्सर पूछे जाने वाले क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं। तो welcome to PHARMAROCKS the way of success. Question number one है कि मधुमक्खियों का प्रजनन एवं प्रबंधन कहलाता है। मतलब कि जो मधुमक्खियां जो होती है उनका प्रजनन एवं जो प्रबंधन के लिए जो हम प्रोसेस सेटअप करते हैं उसको क्या कहा जाता है? तो उसका सही आंसर है एपीकल्चर। तो उसको हम कहते हैं एपीकल्चर। तो ये आपको अच्छे से याद रखना है कि मधुमक्खियों का प्रजनन एवं प्रबंधन कहा जाता है एपीकल्चर। दूसरा क्वेश्चन है, रक्त को थक्का बनने के लिए सहायक विटामिन कौन सा है? तो वो है विटामिन के। तो क्वेश्चन ये है कि जब ब्लड क्लोटिंग, इंग्लिश में हम इसको कहते हैं ब्लड क्लोटिंग, तो ब्लड क्लोटिंग जो होता है उसके लिए जो काफ़ी ज़रूरी विटामिन है वो है विटामिन के। तो ये था बहुत ही एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आगे सॉल्व करते हैं। Next question number three, calcium aluminate तथा कैल्शियम सिलिकेट का मिश्रण क्या कहलाता है? मतलब कि हमारे पास दो धातु है और उनके एल्यूमिनेट है, एक तो कैल्शियम एल्यूमिनेट और दूसरा है कैल्शियम का सिलिकेट। तो जब इनका हम मिश्रण बनाते हैं, मिक्सचर तैयार करते हैं, तो उसको क्या कहा जाता है? तो उसका आंसर है सीमेंट। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो सीमेंट हम यूज़ करते हैं तो उसका जो कंपोजिशन हम कहें, उसका मिश्रण हम कहें, मिक्सचर जो कहे, तो वो है calcium aluminate and calcium silicate. तो ये क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है मोस्ट आईएमपी। दो तरीके से ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, एक कि सीमेंट इनमें से कौन से दो मिश्रण का बना हुआ है, तो उस वक्त आपको याद रखना है calcium aluminate and calcium silicate, या फिर कैल्शियम एल्यूमिनेट तथा कैल्शियम सिलिकेट का जो मिश्रण है उसको हम कहते हैं सीमेंट। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, अच्छे से याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन फोर, खट्टे फलों में होता है, तो उसका सही आंसर है साइट्रिक अल्म, मतलब कि इंग्लिश में हम उसको कहते हैं साइट्रिक एसिड।
इंग्लिश में हम कहते हैं साइट्रिक एसिड। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन कि खट्टे फलों में स्पेशली कौन सा अम्ल मतलब कि एसिड प्रेजेंट होता है तो, तो वो उनकी जो खटास होती है वो होती है due to this citric acid. आगे सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, कार्य की इकाई क्या है? इकाई मतलब कि जो हम कहते हैं इंग्लिश के अंदर यूनिट, इंग्लिश में जो हम यूनिट कहते हैं या फिर उसको एकम भी कहा जाता है, तो उसका आंसर है जूल। कार्य की जिसको हम इंग्लिश में वर्क कहते हैं, कि क्वेश्चन यहाँ पे ये पूछा गया है कि unit of a work, unit of work तो वो है joule. Unit of work it is a joule. Question number six, chlorofluorocarbon को किस नाम से जाना जाता है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन की इसको हम कहते हैं सी एफ सी, क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो उसका पॉपुलर नेम है फ्रेऑन, उसको कहा जाता है फ्रेऑन। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। नेक्स्ट सेवन, एकमात्र अम्ल जो स्वर्ण को घोलता है, तो उसका आंसर है aqua regia. Most IMP question ये कि ऐसा कौन सा अम्ल है कि जो, जो स्वर्ण मतलब कि जो हमारा गोल्ड होता है उसको घोल सकता है, तो उसका आंसर है एक्वा रेजिया। आधुनिक परमाणु सिद्धांत का प्रणेता माना जाता है, तो ऐसे कौन से साइंटिस्ट है कि जिनको आधुनिक परमाणु सिद्धांत का प्रणेता माना जाता है, तो वो है John Dalton. John Dalton most IMP question, फिर से अच्छे से याद रखें कि जितने भी यहाँ पे हम क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं टोटल सिक्सटी सॉल्व करेंगे, तो सभी क्वेश्चन ऐसे कि जो अक्सर पूछे गए हैं अलग-अलग फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के अंदर in general study portion. Next है क्वेश्चन नंबर नाइन, सेब को दांतों से काटने के लिए किस प्रकार के दांतों का उपयोग होता है? तो उसका आंसर है कृतंक। कौन से हमारे टीथ की जो कृतंक हम कहते हैं वो यूज होते हैं स्पेशली कि जब सेब वगैरह होते हैं उनको दांतों के काटने से लिए हम जो मेन दांत उसके अंदर इन्वॉल्व होते हैं वो है कृ-, कृंतक।
कौन से दो रंगों को मिश्रित करने से हरा रंग तैयार होता है? हरा रंग मतलब कि ग्रीन। तो ग्रीन कलर ऐसे कौन से दो कलर को मिश्रण करने से तैयार होता है? तो वो है नारंगी और बैंगनी। कि नारंगी मतलब कि समझो कि आपके पास ऑरेंज कलर है और बैंगनी की जिसको हम कहते हैं पर्पल। तो ग्रीन आप ऑरेंज प्लस पर्पल ये दोनों को मिक्सअप करके तैयार कर सकते हैं। आरएनए का अभिप्राय क्या है? मतलब कि फुल फॉर्म, तो रिबोज न्यूक्लिक एसिड। लोलक का संचालन क्या कहलाता है? तो उसको कहा जाता है दोलन गति की। जो लोलक होता है उसका जो संचालन होता है उसको क्या कहा जा, जाता है? तो उसका उत्तर है दोलन की गति कहलाता है उसको। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, वायुमंडल में उपस्थित कुल गैसों का कितना प्रतिशत नाइट्रोजन होता है? तो उसका सही आंसर है 78 परसेंट। कि जो वायुमंडल के अंदर जो अलग अलग गैस है उसमें जो नाइट्रोजन है उसका 78 परसेंट कंपोजिशन रहता है हमारे गैसेस के अंदर। आगे सॉल्व करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14, किसका प्रयोग चिकित्सक रोगियों की जांच में करते हैं? तो चिकित्सक जो है मतलब कि जो डॉक्टर यूज़ करते हैं ये इंस्ट्रूमेंट को या फिर ये एपरेटस को रोगियों की जांच करने के लिए, मतलब कि जो पेशेंट की स्पेशली जो डायग्नोसिस करने के लिए जो यूज़ किया जाता है वो क्या है? तो स्टेथोस्कोप। क्वेश्चन सिंपल होता है बट कई बार जो है जब आपने पढ़ा नहीं होता तो वो क्वेश्चन भी हार्ड लगते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चंस की भी प्रैक्टिस करना जरूरी है कि जो काफ़ी बेसिक है, ये सब क्या है कि जो ऑलवेज बेसिक पूछा गया है, तो बेसिक भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और बेसिक का ज़रूरी होता है रिवीजन करना। अगर आप ऐसा सोच के जाते हैं एग्जाम देने की नहीं ये तो कुछ क्वेश्चन ऐसे काफ़ी सिंपल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, बेसिक पूछे जाता है, इजीली मैं उसको क्लियर कर लूँगा, बट जब आप रिवीजन नहीं करते, बेसिक को भी नहीं पढ़ लेते एक बार, तो ये होती है एक हमारी गलती और उसके कारण कई बार एकदम इजी क्वेश्चन भी हमसे छूट जाते हैं। तो हार्ड क्वेश्चन हम कर लेते हैं बट इजी क्वेश्चंस कई बार छूट जाते हैं और ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट के साथ होता है। तो ऐसा ना हो इसलिए ये टाइप के क्वेश्चंस जरूर से तैयार करें और एक बार उनका रिवीजन कर लेना बहुत ही ज़रूरी है। रिवीजन एक की है। तो मलेरिया संबंधित है किससे? तो मलेरिया बुखार है कि जो मादा मच्छर एनोफिलिस के काटने से होता है। तो मलेरिया की जो मादा मच्छर के फीमेल एनोफिलिस जो मॉस्किटो है उसको उसके बाइट से होता है, उसके काटने से होता है। तो ये है सही आंसर क्वेश्चन 15 का। रक्त शर्करा स्तर को नियंत्रण करने वाला हार्मोन। रक्त शर्करा जिसको हम कहते हैं ब्लड शुगर, रक्त मतलब कि ब्लड, शर्करा मतलब कि शुगर के जो ब्लड शुगर है हमारे, उसका जो स्तर है, उसका लेवल को नियंत्रित करने वाला हार्मोन कौन सा है? तो बहुत ही फेमस क्वेश्चन और ये है इंसुलिन। कि जो इंसुलिन है हमारे बॉडी के अंदर, वो हमारे ब्लड के अंदर जो शुगर होती है, रक्त शर्करा, उसको नियंत्रित करने वाला हार्मोन है। और ये इंसुलिन जो हार्मोन है उसका लेवल प्रॉपर होना चाहिए कि जिससे कारण ब्लड शुगर लेवल हमारा कंट्रोल में रहता है। और जब यही हार्मोन के प्रॉब्लम्स होते तभी पेशेंट को जो डिसीज़ होती है उसको हम कहते हैं डायबिटीज़। डायबिटीज़ पे हमने ऑलरेडी एक डिटेल लेक्चर बनाया हुआ है, आप चैनल के सब्सक्राइब कर लीजिए एंड वीडियो लिस्ट में जाके या फिर प्लेलिस्ट में आपको ये डिसीज़ वाले सब लेक्चर भी मिल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 17 है कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग करके मोर्टर के प्लास्टर का निर्माण किया जाता है, इसे किस नाम से जाना जाता है? तो उसको जाना जाता है चूना जल। चूना मतलब कि जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग करके मोर्टार के प्लास्टर का निर्माण किया जाता है, जिसको चूना जल नाम से जाना जाता है। प्रकाश संश्लेषण में सहायक पत्तियों के हरे पदार्थ को क्या कहते हैं? प्रकाश संश्लेषण की जो हम कहते हैं इंग्लिश के अंदर फोटोसिंथेसिस, तो फोटोसिंथेसिस में सहायक जो हरे रंग का जो पदार्थ है, ग्रीन कलर जो एक मैटर होता है, वो है क्लोरोफिल, वो है क्लोरोफिल। पीतल हवा में किस गैस की उपस्थिति के कारण बदरंग हो जाता है? अब ये एकदम सिंपल और बेसिक क्वेश्चन है, बट जब आप ये क्वेश्चन का रिवीजन नहीं करते तो कई बार काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं कि जो पीतल है वो हमने देखा है कि आ, कलर उसका बदल जाता है, कि आप एकदम उसको क्लीन करके रखते हैं और उसके बाद एक या दो दिन के बाद फिर से उसका कलर चेंज होता है, तो वो होता है ड्यू टू ऑक्सीजन, कि हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर ऑक्सीजन जो है उसके कारण पीतल का होता है ऑक्सीडेशन और उसी के कारण उसका जो रंग बदरंग हो जाता है। बार किसकी इकाई है? बार इकाई मतलब कि अभी मैंने जो समझाया था आपको इस तरह से यूनिट। तो वायुमंडलीय दाब कि जो इंग्लिश में हम कहते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर, एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो हम लिखते हैं उसके यूनिट एक तो M M S G unit में भी हम मेज़र करते हैं, उसके बाद बार यूनिट में भी वो मेज़र होता है। तो इकाई मतलब कि यूनिट या फिर एकम। क्वेश्चन नंबर 21, ठोस से सीधे बाष्प अवस्था में पदार्थ के रूपांतरण को क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है उदात्तीकरण। ठोस से सीधे बाष्प अवस्था में, ठोस मतलब कि जो कहते हैं हम सॉलिड, ठोस मतलब कि सॉलिड, सॉलिड में से कन्वर्ट हो रही है डायरेक्टली वेपर। के बीच में हम जानते हैं कि सॉलिड में से लिक्विड होता है और फिर लिक्विड में से वेपर होती है, बट जब सॉलिड से डायरेक्ट बाईपास वेपर मतलब कि बाष्प अवस्था में जो रूपांतरण होता है उसको उदात्तीकरण और इंग्लिश में हम उसको कहते हैं सब्लिमेशन। तो ये जब आपको पता होता है, बट जब यही क्वेश्चन समझे कि आपको कई बार हिंदी में पूछा हो इस टाइप के एग्जाम्स के अंदर, तो ऐसे क्वेश्चन की भी प्रैक्टिस कर लेना जरूरी बन जाती है। किसकी परत बनने के कारण चांदी बदरंग हो जाता है? तो सल्फाइड परत, कि जो सल्फाइड का जब लग जाता है चांदी को तो वो बदरंग हो जाती है, कि जो उसका जो कलर है चांदी के, जो हम कहते हैं सिल्वर, तो सिल्वर मेटल जो है वो अफेक्ट होता है सल्फर के कारण। तो जो सल्फाइड परत उसको लगती है उसके कारण वो बदरंग हो जाता है। चेचक होने की वजह, चेचक के जिसको हम टीका भी कहते हैं, वैक्सीन भी कहते हैं, तो उसकी वजह है वायरस। कि जब वायरस आते हैं तो उसके रिलेटेड हम फाइंड आउट करते हैं रिसर्च करके प्रॉपर वैक्सीन्स। तो ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट, प्रतिरोध की एसआई इकाई क्या है? प्रतिरोध का एसआई यूनिट, तो उसका सही आंसर है ओम, उसका आंसर है ओम। क्वेश्चन नंबर 25, सबसे व्यस्क मानव अंग कौन सा है? सबसे व्यस्त तो वो है हमारा दिल, हार्ट। कि busiest organ of our body, English में उसको बिजिएस्ट ऑर्गन, सबसे व्यस्त ऑर्गन हमारा बॉडी के अंदर कौन सा है? तो वो है हार्ट। कि इसको हम कहते हैं the heart, कि the heart is the बिजिएस्ट ऑर्गन, सबसे व्यस्त है। बेकरी में साधारण तथा उपयोग किए जाने वाला बेकिंग सोडा वास्तव में है कि जो बेकरी में खास हम यूज़ करते हैं एक सोडा, तो उसका नाम है sodium bicarbonate. Sodium bicarbonate soda की जो खाने के लिए स्पेशली यूज़ होता है, बेकरी वगैरह के अंदर यूज़ किया जाता है। आनुवंशिकता की इकाई क्या है? आनुवंशिकता तो जीन, बेसिक यूनिट की जो हम इंग्लिश में जी ई एन ई लिखते हैं। आनुवंशिकता की जिसको हेरेडिटी के लिए रिस्पॉन्सिबल। आनुवंशिकता के नियम की खोज किसने की? तो वो थे ग्रेगरी मेंडल। तो आनुवंशिकता की जो नियम है उसकी जो खोज की वो थे ग्रेगरी मेंडल। कोशिका झिल्ली पाई जाती है, कोशिका झिल्ली तो पादप एवं पशु कोशिका दोनों के अंदर कोशिका झिल्ली जो है वो पाई जाती है। पानी की स्थायी कठोरता दूर की जा सकती है किससे? तो उसका आंसर है पोटेशियम परमैंगनेट को डाल के, कि जिसको हम कहते हैं K M N O four. K M N O four potassium permanganate को डाल के स्थायी कठोरता की जो हार्ड वाटर होता है, हार्ड वाटर की स्थायी कठोरता तो दूर की जा सकती है बाय पोटेशियम परमैंगनेट। पानी का अधिकतम घनत्व होता है 4 डिग्री सेल्सियस पर। सबसे ज़्यादा घनत्व, अ, वाटर का कब होता है कि जब उसका टेम्परेचर आप ले जाए 4 डिग्री सेल्सियस पर। निकट दृष्टि दोष, दोष दूर करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? निकट दृष्टि दोष तो यूज किया जाता है अवतल लेंस को, अवतल लेंस। ये है क्वेश्चन मोस्ट आईएमपी, काफ़ी बार ये पूछा गया है ये क्वेश्चन कि, अ, निकट दृष्टि को दूर करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, तो वो है अवतल लेंस को हम यूज करते हैं। मानव शरीर में सबसे बड़ी धमनी है, कौन सी धमनी सबसे बड़ी है? तो वो है महाधमनी, वो है महाधमनी। सौर प्रणाली में सबसे बड़ा प्राकृतिक उपग्रह, हमारी जो सोलर सिस्टम के अंदर सबसे बड़ा प्राकृतिक उपग्रह कौन सा है? प्राकृतिक, तो वो है गैनीमीड। काफी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू आपके लिए कि गैनीमीड जो है वो सबसे बड़ा प्राकृतिक उपग्रह है।
शरीर के किस अंग में आयोडीन संचित होता है? कि हमारे बॉडी का ऐसा कौन सा अंग है कि जो आयोडीन को संचित करता है, उसके अंदर जो है वो स्टोर करता है, तो वो है थायराइड ग्रंथि। कि जो हमारे थायराइड ग्लैंड से, थायराइड ग्लैंड, थायराइड ग्लैंड जो है वो स्टोरेज करने का काम करती है iodine. Thyroid gland store iodine. कि आयोडीन की जो हमारे बॉडी के अंदर काफ़ी ज़रूरियत होती है, तो जो थायराइड ग्लैंड है वो आयोडीन के उसके अंदर प्रॉपरली स्टोर करती है। आगे सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर 36, समतल दर्पण की नाभिक कितनी होती है? जो समतल दर्पण है तो उसका सही आंसर है अनंत। अनंत के जो हम इन्फिनिटिव भी कहते हैं कि समतल दर्पण की नाभिक कितनी होती है, तो वो होती है अनंत। ध्वनि की प्रबलता किस पर निर्भर करती है? ध्वनि की प्रबलता तो वो निर्भर करती है उसके आयामों पर। चाय में कौन सा उत्तेजक विद्यमान रहता है? तो वो है कैफीन। कि चाय मतलब कि जिसको हम कहते हैं टी, कि टी के अंदर प्रेजेंट होता है कैफीन। जैसे टोबैको है तो टोबैको के अंदर रहता है निकोटिन, वैसे ही टी के अंदर रहता है कैफीन। आगे सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर 39, फाइलेरिया रोग किसके कारण होता है? जो फाइलेरिया है वो किसके कारण होता है? तो कृमि के कारण। कि जो हम फिलेरिया कहते हैं तो जो कृमि होते हैं, अलग-अलग हेलमिन्स होते हैं, उनके कारण ये रोग होता है। मानव मूत्र होता है कैसा? तो वो होता है अम्लीय। हमारा जो मानव मूत्र होता है वो अम्लीय होता है। तो ये क्वेश्चन काफ़ी इम्पोर्टेंट है आपके लिए कि रेगुलरली ऐसे क्वेश्चंस का भी जो रिवीजन है वो करना पड़ता है कि जिससे आपका बेसिक भी इम्प्रूव हो, एज वेल एज जब इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर तो आपको कोई डिफ़िकल्टी फेस करनी ना पड़े। तो मानव मूत्र की जो अम्लीय होता है, कि जो हम कहते हैं कि नॉर्मल हमारा जो यूरिन, तो उसकी जो स्लाइटली एसिडिक कहते हैं हम, स्लाइटली एसिडिक, और उसकी जो पीएच रहती है फोर पॉइंट फाइव से लेकर एट तक होती है रेंज के अंदर हमारे यूरिन की पीएच। कुछ जगह के आप सिक्स से लेकर सेवन पॉइंट फाइव भी आपको वैल्यूज़ देखने को मिलेगी, मतलब कि स्लाइटली एसिडिक कह सकते हैं हम हमारे यूरिन को। और जब कोई डिसीज कंडीशन होती है तो उसकी पीएच बहुत ज़्यादा डिक्रीज हो जाती है, काफ़ी एसिडिक हो जाए तब आपको पेनफुल यूरिनेशन होते हैं, और जब हाई होता है तब भी इचिंग वगैरह के प्रॉब्लम होते हैं। तो ये खास ध्यान रखना जरूरी है यूरिन की पीएच। विटामिन ई का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन ई का केमिकल नेम तो रेटिनॉल। क्रायोजेनिक इंजनों का उपयोग कहाँ किया जाता है? तो क्रायोजेनिक इंजन जो है वो रिकॉर्ड, रॉकेट की जो टेक्नोलॉजी है उसके अंदर क्रायोजेनिक इंजन्स यूज होते हैं। पलकों के किनारे कौन सी ग्रंथियां पाई जाती है? हमारे जो पलकें होती है उनके किनारे कौन सी ग्रंथियां पाई जाती है? तो वो है माइबोमियम अर्थात तो मीबोमियन हम कहते हैं। ये ग्रंथियां ग्लैंड्स हमारे पलकों के किनारे प्रेजेंट होती है। मनुष्य की आहार में नाल के किस भाग में कोई एंजाइम नहीं पाया जाता है? मनुष्य के आहार नाल के किस भाग में कोई एंजाइम नहीं पाया जाता? तो वो है ग्रसिका के अंदर। ग्रसिका के अंदर की जो हमारी आहार नाल है उसके का जो पार्ट ग्रसिका, तो ग्रसिका के अंदर कोई भी एंजाइम नहीं पाया जाता। आमाशय की दीवार से कौन सा एंजाइम निकलता है? तो वो है गैस्ट्रिन। जो हमारा आमाशय होता है उसकी दीवार से कौन सा एंजाइम निकलता है? तो वो है गैस्ट्रिन एंजाइम। रुधिर किस प्रकार का एक उत्तक है? तो संयोजी उत्तक कहा जाता है उसको। रुधिर की जो हमारा ब्लड संयोजी उत्तक है। और साइटोकाइनिन्स में किसका विभाजन होता है? तो कोशिका द्रव्य का विभाजन होता है साइटोकाइनिन्स में। सांप का जहर क्या है? ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो स्नेक बाइट होता है तो उसका जहर हमारे बॉडी के अंदर फैलता है, तो सांप का जहर क्या है? तो सांप का जहर एक प्रोटीन है। सांप का जहर यूजुअली एक प्रोटीन है कि जो पेप्टाइड बॉन्ड से फॉर्म होता है एंड सांप के विष को हम विनोम कहते हैं, इंग्लिश में उसको कहा जाता है विनोम। स्नेक बाइट से जो हमारे बॉडी के अंदर जो विष फैलता है उसको कहा जाता है विनोम, और उसके लिए जो मेडिसिन होती है उसको कही जाती है एंटीविनोम।
तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए। नेक्स्ट 49, किस संघ की जातियों की संख्या सबसे अधिक है? तो आर्थ्रोपोडा। आर्थ्रोपोडा जो संघ है उसकी जातियों की संख्या सबसे अधिक है। कि जो स्पीसीज हम सीखते हैं एनाटॉमी या फिर बायोलॉजी वगैरह के अंदर, तो उसके अंदर जो आर्थ्रोपोडा जो संघ है कि उसकी जातियों की संख्या सबसे ज़्यादा है, कि उसके सबसे ज़्यादा स्पीसीज जो है वो धरती के ऊपर पाई जाती है। मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? तो वो है ऑक्सीजन। तो जब आपको अलग-अलग ऑप्शंस दिए जाए कि ऑक्सीजन दिया जाए, कार्बन दिया जाए, नाइट्रोजन दिया जाए और समझे कि कैल्शियम दिया जाए, तो सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व रहेगा ऑक्सीजन, कि ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा हमारे बॉडी के अंदर पाया जाता है। मनुष्य के रक्तचाप के किस धमनी से मापा जाता है? रक्तचाप की जिसको हम कहते हैं ब्लड प्रेशर। तो ब्लड प्रेशर को कौन सी धमनी की जो आर्टरी से हम मेजर करते तो ब्रोंकियल धमनी, ब्रोंकियल आर्टरी या फिर ब्रोंकियल धमनी जो है उससे उसको मापा जाता है। हास्य गैस का रासायनिक नाम क्या है? हास्य गैस की इंग्लिश को हम उसको कहते हैं लाफिंग गैस। लाफिंग गैस। तो लाफिंग गैस को हम क्या कहते हैं केमिकली? तो वो है नाइट्रस ऑक्साइड। नाइट्रस ऑक्साइड जो है हमारा लाफिंग गैस है कि जिसको हम हास्य गैस कहते हैं। कैलकुलस के आविष्कारक कौन थे? कैलकुलस को आविष्कार किया है सर आइजैक न्यूटन ने। एड्स के विषाणु किसे नष्ट कर देते हैं? जब किसी पर्सन को एड्स होता है, A I D S, acquired immune deficiency syndrome, तो एड्स के जो विषाणु है उसके जो वायरस है कि जो होता है H I V, human immuno virus के कारण, तो इम्यूनो कि जो हमारे इम्यून सेल है लिम्फोसाइट, उनको नष्ट कर देता है। उंगली के नाखून में विद्यमान प्रोटीन कौन सा है? कि जो हमारी उंगली के नाखून होते हैं तो वहां पे प्रेजेंट होता है ग्लोबिन। पक्षियों को उड़ने की प्रक्रिया क्या कहलाई जाती है? कि जो पक्षी उड़ सकते हैं तो वह प्रक्रिया को क्या कही जाती है? तो उसको कहा जाता है ब्रेलिंग। तो ये एक आपके लिए MCQ बन सकता है, पिन पॉइंट काफी।
इंपॉर्टेंट पिन पॉइंट बन सकता है ये एग्जाम्स के लिए। नेक्स्ट सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर 57, एंजाइम के प्रोटीन भाग को क्या कहा जाता है? जो एंजाइम्स के प्रोटीन भाग होता है, जो प्रोटीन पोर्शन होता है किसी भी एंजाइम का, उसको हम क्या कहते हैं? तो उसको कहा जाता है एपो एंजाइम। इसको हम कहते हैं एपो एंजाइम कि जो है उसका प्रोटीन पार्ट। किस हार्मोन को आपातकालीन हार्मोन कहते हैं? किस हार्मोन को आपातकालिक हार्मोन कहते हैं? तो उसका सही जवाब है एड्रीनालिन। कि जब आपातकालीन कंडीशन होती है तो उस वक्त जो एड्रीनालिन, एड्रीनालिन हार्मोन हमारे बॉडी में से सीक्रेट होता है, उसका लेवल जो है वो तुरंत इंक्रीज होता है। बुद्धि का केंद्र स्थित है, हमारी जो बुद्धि है तो प्रमस्तिष्क में बुद्धि का केंद्र स्थित है। और आखिरी क्वेश्चन 60, कौन सा एंजाइम रक्त को थक्का बनने में सहायता करता है? आगे जो हमने देखा विटामिन, बट यहाँ पे क्वेश्चन है एंजाइम कि कौन सा एंजाइम ब्लड के क्लोटिंग के अंदर हेल्प करता है। तो ये भी बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है आपके लिए। तो उसका आंसर है रेनिन। उसका आंसर है रेनिन। तो रेनिन ऐसा एंजाइम है कि जो ब्लड क्लोटिंग में सहायक बनता है, उसके अंदर हेल्प करता है। तो यहाँ पे हमने सॉल्व किए मोस्ट इंपोर्टेंट अक्सर पूछे जाने वाले 60 क्वेश्चंस। तो आपको ये क्वेश्चंस अच्छे लगे हैं तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब करिए, PHARMAROCKS the way of success, like करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब करिए channel. Also join us in WhatsApp, कि ये व्हाट्सएप हेल्पलाइन नंबर है हमारा, एज वेल एज 9426180836, ये नंबर पे भी आप मैसेज करके व्हाट्सएप ग्रुप्स को ज्वाइन कर सकते हैं। So thank you for joining this in lecture. Good luck and all the best.